श्री नाज्य गुरुजी को लखादेश, माभगवती को लखादेश, राचिवाले भहिर बाबा को लखादेश, आप सभी को आदेश आदेश एक छोटा वीडियो यह बताने के लिए कि अगर आप साधना बहुत समय से कर रहे हैं, आपको साधना में सफलता नहीं मिल रही है तो उसके लिए क्या करना चाहिए एक साधक अमूमन पांच गल्तिया करता है, क्या है वो गल्तिया, सबसे पहली गल्ति जो एक साधक करता है, वो होता है अपने मंतर पर पकड़, अगर जिस मंतर की आप साधना कर रहे हैं, उस मंतर पर आपका पकड़ नहीं है, तो हो सकता है कि वो साधना आपकी सफर नहीं हो कैसे मिलता है मंतर पर पकड़ तो जो हमारा तांतरिक विधान है जो पद्दत्ती है उसमें एक विशय बताया गया है कि आपको छे महीने किसी भी मंतर को बोल करके फिर छे महीने उसको इस तरीके से बोलेंगे कि सिर्फ हम उस मंतर को सुन सके और फिर छे महीने उसका अजपा करेंगे मतलब डेड़ साल एक मंत्र को परफेक्ट होने में लगता है परफेक्ट होने से मतलब है कि उस मंत्र को जब आप बोलते हैं तो उस मंत्र से सही frequency बहार आती है आप ऐसे अगर किसी मंतर को बोलेंगे तो हो सकता है जिस frequency में उस मंतर को आना चाहिए वो frequency नहीं आए ठीक है? तो आज कल हम क्या करते हैं कि आज एक साधना किया, कल दूसरा साधना किया, तीसरा साधना किया तो इसमें मैंने आप लोगों को बता रखा है कि आप अलग-अलग साधनाई कर सकते हैं जो विशेश फल के लिए साधना होती है वो कर सकते हैं लेकिन एक साधना को अगर आपको perfect करना है तो पहले डेड़ साल उसके मंत्र को perfect करना चाहिए और फिर जब सात महिने आप उसके यंत्र के साथ उस मंत्र को जपेंगे तब वो तंत्र जो है perfect होता है और तब उसकी साधना जो होती है वो सफल होती है इससे ही आते हैं हम लोग अपने दूसरे point पर दूसरी गलती जो हम लोग करते हैं वो है यंत्र पर पकड़ ना होना 99 पर्संट जो साधक हैं आज के समय में वो यंत्रों पर ध्यान नहीं देते हैं यंत्र बनाते भी नहीं बगot कोई भी साधना अगर लंबे काल तक चल रही है जिसमें आश्ट की प्रापती होनी है क्या या फिर कोई विशेशशक्ति की प्राप्ति होनी है, वो बिना यंत्र प्रयोग के नहीं हो सकता है, ठीक है? यंत्र जब आप बनाते हैं, То आपको हमेशा ध्यान रखना है कि यंत्र बनाने में, यंत्र में जो सामग्री लग रही है, वो परफेक्ट मतलब सबसे पहले तो जो साधना, जो मंत्र जो East कर रहे हैं, उनका Yantra आपको पता होना चाहिए, कि किस कारे में कौन सा Yantra लगता है, सब कारे में एक ही Yantra का प्रयोग नहीं लगता है, भले ही वो एक ही East हो, दूसरा यंत्र के लिए किस तत्व का प्रयोग होगा मतलब कुछ यंत्र है वो भोज पत्र पे बनते हैं, कुछ यंत्र है वो तामर पत्र पे बनते हैं, कुछ यंत्र है जो कि केवल एक पीपल के पत्ते पे बन जाते हैं, कुछ चमडों पे बनते हैं, कुछ लोहे के पत्ती पर बनते हैं, तो किस चीज पर यंत्र बन रहा है, यह आपको पता होना चाहिए, दूसरा जब यंत्र बन रहा है, तो यंत्र को आपको उसमें नकाशी करनी है, या फिर उभारना है, यह बहुत महतवपूर्ण है, ठीक है, तीसरी गलती जो हम करते हैं, वो है शरीर और मन, ज सबस्त नहीं होगा, तब तक आपका कोई भी साधना जो है, वो सिद्ध नहीं हो सकता है, यह तीसरी बात है, ठीक है, इसका क्या आरत है, शरीर किसी भी साधना को, किसी भी चीज को सिद्ध करने के लिए, साधना का मतलब क्या होता है, हम साधना से यह मतलब समझते हैं, कि क किसी मंत्र को हमने सिद्ध कर लिया जिससे हमें अलोकिक शक्ति प्राप्त हो या कोई अलोकिक देवता के दर्शन हो लेकिन साधना का मतलब होता है किसी भी कारे को कुशलता पूर्वा करना जैसे आप किसी ऑफिस के प्रोजेक्ट को कर रहे हैं तो उस प्रोजेक्ट को करने क कि आपको घंटों समय देना होता है साधना में उसमें एकचरण आगे बढ़कर ये है कि आपको साधना में एक ही समय में जैसे आप ऑफेस या आज के डेट में जो भी कारी करते उसमें ब्रेक लेके करते हैं साधना में एक मोनोटोनस situation होता है हर रोज दो घंटे तो हर रोज दो घंटे साथ ना चल रहा है और वो आपको एक सिटिंग में अगर बैट के आप करते हैं तो जादा बैतर रहता है लेकिन योग उसको आना चाहिए शरीर उसका मजबूत हो दूसरा मन मन से तातपर है कि आपका मन आपके कंट्रोल में हो ठीक है जब आप साधना करते हैं तो आपका मन भ्रमित होता है आपका मन भटकता है ये एक बात है और साथ में क्यूंकि आप ग्रिहस्त साधक हैं तो ग् आदक शेहरों में रहकर के सन्यासी है वो भी ग्रहस तमाने जाएंगे क्यूंकि उनको भी अपना खाना और पीना और रहना इनका वेवस्ता शेहर और गाउं से नहीं करना पड़ता है तो मन भी हमेशा विचलित रहता है अलग अलग चीजों के लिए तो मन पे भी कंट्रोल करना ज़रूर है तो योग के साथ जो बहुत अमधव पूर्ण चीज है वो है ध्यान तो अगर आपको लगता है कि आप साधना कर रहे हैं तो आपको दिन में कम से कम आधे घंटे का ध्यान बिलकुल कुशलता पूर्वक करना चाहिए जैसे मैंने ध्यान पर कुछ वीडियो बनाया है उन सब ध्यान के वीडियो को देखे और उसको जब आप अपने जीवन में उतार पाईएगा तो फिर आपको समझ में आएगा जब आप साधना कर रहे हैं तो कोई भी विचार आपको छू नहीं रहा है मैंने वो लकड़ हारे का एक आप लोगों को कहानी बताया था कि एक लकड़ हारा था जो हमेशा पेड़ों को काटता था वो दिन भर चिंतित र सता था कि कल पेड़ मिलेगा कि नहीं वो पेड़ बेचने जाता था तब भी उसको यहीं चिंता सताती रहती थी कि वो उसको कल उसको खरीदार मिलेंगे कि नहीं वो रात में भोजन करने बैठता था तो उसको कल की चिंता रहती थी मतलब वो ना काटते हुए भी दिन भर पेड़ काटता रहता था मन में उसको एक साधू मिला एक गुरू मिला और उसका जीवन सुधर गया उसने अपने मित्र को बताया कि एक साधू मिला था उसका एद मेरा जीवन सुधर गया मित्र ने बोला मुझे भी बताओ कि कैसे जीवन सुधर गया तो साधू ने बोला मु तरित करने के लिए आप लोगों को चाहिए कि आप लोग ध्यान कीजिए ठीक है चौथा गुरु गुरु वो हो जो आपको मार्ग दिखाए गुरु वो हो जो आपको अध्यात्मिक दुनिया में आगे ले जाए गुरु वो हो जो आपको कुछ कह दे तो आपका मन उलटके सवाल नहीं करे कि ये मुझे करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए और जिस पत पर आप चल रहे हैं उस पत पर गुरू ने पहले कारे किया हूँ, गुरू वैसा होना चाहिए अगर आप एक गुरू से जुड़ते हैं और कुछ दिन बाद आपको लगता है कि नहीं मुझे और भी कुछ सीखना है तो आप दूसरे गुरू के पास जाते हैं, इसमें कभी भी जो पहला गुरू है जिससे अब उपर के लेवल के गुरू के पास आप गये हैं तो पहले गुरू की निंदा नहीं करनी चाहिए इससे होता यह है कि जो आपका पुराना किया हुआ साधना है जिसके बल पे आप एक नए साधक के पास एक नए उर्जा के साथ पहुँचा है वो खंडित हो जाता है ठीक है तो पहला गुरू सोच समझ कर चुनिए और गुरू ऐसा चुनिए जो कि आपका मजधार पार करा द ठीक है और पांचवा और जो सबसे महत्वपूर्ण चीज है जो गलतिया हर एक साधक करता है वो यह है कि जब वो साधना शुरू करता है तो वो डाइलमा में रहता है कि पता नहीं जो साधना कर रहा हो इसका विधान सही है कि नहीं पता नहीं कि इसका मंत्र सही है कि नहीं पता नहीं इस्ट कभी आएंगे की नहीं आएंगे पता नहीं कि इतना जो साधना में विधान दिया गया है मैं निष्ठा पूरवक कर पाऊंगा की नहीं ठीक है, मतलब साधना शुरू होने से पहले जितना नकार आत्मक विचार है उस साधना के बारे में मन में आ जाता है तो पांचवा जो गलती आप करते हैं वो ये है कि साधना शुरू करने से पहले आपको ना साधना पर विश्वास है ना guru जिसने mantr दिया है उस पर विश्व्शॉव से ना आप एक साधक को के आपको खुद पर विश्वॉश रहता है कि यह साधना आप कर पाएंगे तो ये पांच गलतिया अगर आप सुधार लेंगे तो कल से आप जो साधना शुरू करेंगे वो सफल रहेगा ये मेरा वचन है अप लोगों से आज के लिए इतना ही जिनको पेड़ वाट सो जूण रहा है वो मेरे नमबर 94311888585 पर जूड़ सकते हैं शुर्की 200 रुपय है जिनको मेरे आगामी कारीक्रम के बारे में जानना है जिनको मेरे शिविर में आना है वो www.agortantraha.com पर जाते हैं उसमें डीटेल्स आते रहते है डारेक्ट बात करने के लिए call me for app है app store और play store पर उसमें rootrna.cm4 सर्च करीगा तो मेरे प्रोफाइल में लिए बास पर आप मुझसे डारेक्ट बात कर सकते हैं भगवान अगुरेश्वर आप सभी की रक्षा करें ऐसी मेरी उनसे प्रातना है भगवान भेरवाप लगों को अधना ट्रक के ऐसी मेरी प्रातना है आप सभी को आदेश आदेश अलग आदेश